Om Shanti. हम विशेष दादियों के साथ अंग संग रहकर जो कुछ सीखा है, जो उन्होंने हम बहनों के अंदर विशेषता भरी है, उनके बारे में मैं बताने जा रही हूँ कि किस प्रकार एक एक कर्म के ऊपर विशेष अटेंशन दे के दादियाँ सिखाती थी। इस प्रकार मेरे को याद आता है कि हम लोग सेंटर में कई बहनें रहती हैं और एक साथ हर एक की अपनी अपनी सेवाएं होती हैं, सेवाएं करते हैं, पर उस सेवा में कभी-कभी बहनें कोई तो एक दूसरे को मदद करती हैं, जल्दी सेवा पूरी हो जाए, पर कई अपनी फीलिंग होती है कईयों की, मेरी जो सेवा है, मेरा जो सेवा का क्षेत्र है, मैं बस उतना ही करूं, बाकी और मुझे नहीं करना है। और कोई तो फिर रिटर्न में जवाब भी दे देती है कि मेरी ये ड्यूटी नहीं है। तो मेरे को याद है कि परदादी हमें कहती थी, यदि कोई सेवा के क्षेत्र में कोई बहन ने यदि ये शब्द कहा कि मेरी ड्यूटी नहीं है, तो दादी बहुत प्यार से समझा के कहती थी, कभी-कभी तो इसके ऊपर क्लास भी कराती थी कि ड्यूटी क्यों कहा। ड्यूटी वो करते हैं जिन्हें कुछ नौकरी मिलती है, तनख्वाह मिलती है, और तुम बाबा के घर में तुम बहनों को कुछ नौकरी नहीं, कुछ पैसा नहीं मिलता है, क्योंकि तुम्हारा जीवन ही सेवा के लिए है। तो इस प्रकार हम देखते थे कि कभी कोई बहन ने इस प्रकार कह दिया, बोल दिया, तो हमें तुरंत उसकी समझाने शिक्षा मिलती थी, क्योंकि बाबा का घर सो अपना घर समझ के हम चलते हैं, तभी हमारा भाग्य बनता है। तो होती छोटी बात है, पर उस छोटी बातों की गहराई बहुत ऊंची है।
जिस प्रकार हमको याद है कि दादी हमें बहुत हर बातों में बड़ा परफेक्ट एक्यूरेट काम सिखाती थी और परदादी तो सिलाई में, बुनाई में बहुत परफेक्ट थी। कटिंग भी इतना अच्छा कपड़ा करती थी, सिलाई भी इतना अच्छा करती थी। हमको याद है कि जब परदादी नाइन्टी एट्टी या एट्टी वन में विदेश गई थी तो तीन चार सौ के करीब ब्लाउज कटिंग करके सिलाई करके गई थी। और जो हम सेंटर पर बहनें थी तो हमें भी कहा कि तीन मास में जा रही हूँ विदेश और मेरे पीछे आप सभी बाकी काम पूरा करके कंप्लीट करके रखना। तो परदादी खुद भी सिलाई करती थी, कटिंग करती थी और हुक आई तो ऐसा परफेक्ट एक्यूरेट करती थी जो कपड़ा फट जाएगा पर हुक आई कभी भी ख़राब नहीं होती थी, हुक कभी टूटता ही नहीं था। इतना उनका ये एक्यूरेट काम था। स्वेटर भी इतना ही प्यार से बनाती थी। मेरे को याद है जब मैं छोटी थी, तेरह चौदह साल की, पंद्रह साल की, जब बाबा साकार में थे तो परदादी ने उस समय, क्योंकि उस समय तो पांडव भवन में बहुत थोड़े भाई बहनें थे, तो परदादी ने कलकत्ते से बुनाई की मशीन खरीदी और बाबा के लिए, मम्मा के लिए, जो भाई बहनें रहते थे उनके लिए भी स्वेटर बना करके भेजे। नीचे का बॉर्डर खुद बनाती थी और आगे का काम मशीन का खुद करती थी। तो हम उस समय देखते थे कि इतनी बड़ी दादियाँ और कितना सहज करके हर कार्य करती हैं और हम बहनों को ये सीखने को मिलता है। जब इतनी बड़ी दादियाँ छोटे छोटे काम भी एक बड़े रूप से कर लेती हैं तो हमें उनसे देखने के और सीखने की बहुत प्रेरणा मिलती थी। इसी प्रकार दादी की और बात सुनाती हूँ कि परदादी कभी भी मिर्ची नहीं खाती थी, ना कोई काली मिर्ची, ना हरी मिर्ची, ना लाल मिर्ची, ना शिमला मिर्ची, तो सिंपल खाना खाती थी। मैं समझती कभी उन्होंने मिर्ची छुई तक भी नहीं होगी मेरे ख्याल से। तो क्या होता था, एक दिन हम बहनें खाना खा रहे थे और हम लोग को तो कभी कभी दिल होती थी कि हरी मिर्ची खाएं। तो एक दिन क्या हुआ कि हम बहनें जो टेबल पर चेयर पर बैठ के खाना खा रही थी, तो थोड़ा मिर्ची की दिल हुई, तो हम बहनों ने नीचे हाथ करते टेबल के नीचे हाथ किया और सबके हाथ में मिर्ची थी, हरी मिर्ची। पर दादी को भोजन कराने के बाद हम भोजन करते थे तो सभी का चार पांच बहनों का हाथ नीचे देख के पर दादी कहने लगी चक्कर लगाते कि तुम लोगों के हाथ में क्या है जो सबने हाथ नीचे किया हुआ है। और नीचे हाथ इसलिए किया था क्योंकि सबके हाथ में मिर्ची है और दीदी देख नहीं ले भी। तो पर दादी समझ गई कि जरूर कुछ दाल में काला है, कुछ हमसे छिपा रही हैं, पर छिपा के रखी थी हरी मिर्ची। तो समझ गई वो हमारे हाथ के इशारे से, और हम लोगों को कहा कि भले खाओ कोई बात नहीं है, पर जो मिर्ची खाएगा वो सतयुग में नहीं जाएगा। ऐसे करके हम बहनों को कोई ना कोई रीति से, कोई ना कोई प्रकार से रस्ते चलते, बैठे हुए, सोते हुए, कर्म करते हुए हमें शिक्षाएं मिलती रहती थी। अब परदादी की पर्सनल बात और सुनाती हूँ कि परदादी जब भी भोजन करती थी, चाहे दिन में चाहे रात में, पर भोजन करने के पहले वो पहली गिट्टी उठाती थी और पहली गिट्टी उठाने के साथ पहले बाबा को याद करती थी। यदि कोई सामने कोई बहन आ गई अनन्य विशेष, ऐसे हर एक कोई तो आता नहीं था भोजन के टाइम के समय, नाश्ते के समय पर अचानक कोई काम होता था तो कोई बहन आती थी तो पहली गिट्टी बाबा की याद की दादी उनको खिला देती थी। तो हम देखते थे कि, और ये भी उनका अभ्यास हमने प्रैक्टिकल देखा कि भोजन करने समय कभी भी कोई बाहर की बात, बाहरी मुक्ता की बात कभी नहीं करती थी। वो हमेशा अटेंशन रखती थी कि जितना समय मैं पाँच दस मिनट धीरे धीरे खाती थी और भोजन कर रही हूँ तो बाबा की याद में भोजन करना है। तो इस प्रकार हम देखते थे कि उनके जो सारे दिन की दिनचर्या में जो भी कर्म होते थे वो स्वयं भी बाबा को उतना ही याद करती थी और हम बहनों को भी विशेष स्मृति दिलाती थी।
क्योंकि हम लोग कभी-कभी तो भोजन करने समय चार पांच बैठते थे तो कभी कोई बात कर भी लेते थे, पर रास्ते चलते क्रॉस करते जाती थी, क्योंकि उनकी ऐसा नियम था, दिनचर्या थी कि भोजन के बाद पाँच दस मिनट पैदल करना। तो जब कभी हम लोग को बात करते आपस में देखती तो तिरछी नज़र से बाबा की तरह देख के चली जाती, बोलती नहीं थी। तो हम लोग समझ जाते थे कि दीदी का इशारा बाबा की तरफ याद दिलाने का है। तो इस प्रकार हम देखते थे कि होती छोटी बातें जीवन में, पर वो छोटी छोटी बातें हमारे जीवन का एक आधार बन जाती हैं सिखाने का। उसी प्रकार मेरे को एक बात और याद आती है कि किस प्रकार हमें हर प्रकार की, चाहे कर्मणा सेवा भी क्यों ना हो, दादी सिखाती थी। एक बार की बात याद है कि आबू से एक आम गया हुआ था, बड़ी दादी ने आम भेजा था और विदेश का आम था। तो दादी ने कहा कि ये एक आम से कम से कम हम लोग घर में भी पच्चीस तीस रहते थे सेंटर पर, क्योंकि बड़ा घर था, हेडक्वार्टर था ईस्टर्न जोन का। तो उस एक आम से परदादी ने इतना अच्छा उसकी कटिंग किया, कम से कम पच्चीस की जगह तीस पीस एकदम एक समान काटे, क्योंकि यदि किसी को छोटा बड़ा पीस होगा तो भी संकल्प चलेगा। एक सरीका काटा, एक समान काटा और सबको एक समान सरीका ही वो आम सबके मुख में दिया। तो हम ये देखते थे उस समय कि जो भी काम करते थे उस काम को बहुत परफेक्ट करते थे, कोई चीज़ का डिफेक्ट नहीं। और हमेशा कहती थी कि सतयुग में जाना है तो संस्कार उसी प्रकार के रखने हैं, परफेक्ट बनने के, क्योंकि डिफेक्ट माल कोई भी लेता नहीं है। कोई माल खरीद करता तो परफेक्ट एक्यूरेट जो चीज़ होती है, अच्छी होती है, बढ़िया होती है, उसको ही लोग लेते हैं, उसको ही ग्रहण करते हैं। इसी प्रकार हम बाबा के बच्चों में भी जो भी कार्य करने की कला है, जो भी हम कार्य करते हैं वो बहुत एक्यूरेट परफेक्ट करना चाहिए। तो हम देखते थे कि इतनी छोटी छोटी बातों के ऊपर दादियाँ टेंशन दिलाती थी, पर दादी तो बहुत विशेष रूप से हर एक को यही कहती थी, कहीं पर भी जाओ तो कोई ये ऐसा ना कहे कि इन्होंने तो कुछ सीखा नहीं है। और जीवन में सीखा हुआ होगा तो वो हमारे काम में कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़रूर आएगा। इसलिए हम बाबा के बच्चों को ऐसे ही अपने जीवन में करना है जो सामने वाला देख के कहे कि वास्तव में इनका काम एकदम एक्यूरेट परफेक्ट है। ये है दादियों की विशेषता और उनकी शिक्षाएं। ओम शांति।